दोस्तों, आज हम जिस हाल में हैं बहुत परेशान हैं, किसी ना किसी तकलीफ में हैं। हम गुस्सा करते हैं, मुझे उसने ऐसा क्यों कहा, वो कौन है जो मुझे बोलने वाला, और उसको क्या ज़रूरत थी मुझे बोलने की। और हम बहुत स्ट्रेस में जाते हैं और स्ट्रेस में जाकर उसको नहीं खुद को तकलीफ देते हैं। खुद को शांत रखो और सोचो वो मुझे क्यों बोला, उसकी क्या वजह है, और वजह हो या ना हो मैं तो गलत नहीं हूँ, और क्या फ़र्क पड़ता है। ऐसा फील होने के बाद बस खुद ही उसको अपने मन से निकाल दो, तब आपको एहसास होगा ऐसा कुछ हुआ ही नहीं था। इस परेशानी में आप खुद ही उसका निवारण कर सकते हो। इस पर एक आधारित स्टोरी बताता हूँ। एक नगर में एक राजा रहता था। राजा जब भी महल से बाहर जाता हमेशा अपने घोड़े पर ही जाता था। एक बार वह अपने नगर को देखने एवं जनता की समस्याओं को सुनने के लिए पैदल ही भ्रमण पर निकला। उस समय जूते नहीं होते थे, इसलिए जमीन पर कंकड़ और पत्थरों के कारण राजा के पैर दुखने लगे। राजा ने इस समस्या के हल के लिए अपने मंत्रियों की एक बैठक बुलाई। ज़्यादातर मंत्रियों का यह सुझाव था कि क्यों न पूरे नगर के रास्ते को चमड़े की मोटी परत से ढक दिया जाए, लेकिन इसके लिए बहुत सारे धन एवं अन्य संसाधनों की जरूरत थी। तभी राजा के पास खड़े एक सिपाही ने सुझाव दिया कि परे नगरे को चमड़े की परत से ढकने से अच्छा यह है कि क्यों न हम अपने पैरों को ही चमड़े की परत से ढक दें। इससे न केवल हमारे पैर सुरक्षित रहेंगे बल्कि ज़्यादा धन भी खर्च नहीं होगा। सिपाही का यह सुझाव सुनकर राजा प्रसन्न हुआ और उसने सभी के लिए जूते बनवाने का आदेश दिया। हम कई बार अपनी समस्या या दुखों का कारण इस संसार या अन्य लोगों को मानते हैं और सोचते हैं कि काश हम इस संसार को बदल सकते हैं, लेकिन सच तो यह है कि हमारी समस्याओं की वजह हम स्वयं होते हैं। अगर हम संसार की जगह स्वयं के बारे में थोड़ा सा सोच लें तो हमारी ज़्यादातर समस्याएं मिट सकती हैं।